kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
bihar के रोहतास जिला के डेहरी में राष्ट्रीय जनता दल के विधायक फतेह बहादुर सिंह ने एक विवादित बयान दिया है, जिस पर बवाल मचा हुआ है। फतेह बहादुर सिंह ने देवी दुर्गा को लेकर आपत्तिजनक बयान दिया है। उन्होंने मां दुर्गा को काल्पनिक बताते हुए कहा कि देवी दुर्गा का कहीं भी कोई अस्तित्व नहीं है, ये इतना मनगढ़ंत कहानी है। इतना ही नहीं, उन्होंने खुद को महिषासुर का वंशज भी बताया और कहा कि महिषासुर उनके पूर्वज थे। लिहाजा रोहतास में डेहरी से राजद विधायक के खिलाफ लोगों का आक्रोश फूट पड़ा। यहां लोगों ने उनका पुतला फूका और विधायक के विरुद्ध जमकर नारेबाजी भी की है। दरअसल डेहरी से राष्ट्रीय जनता दल के विधायक फतेह बहादुर सिंह ने मां दुर्गा को काल्पनिक बता दिया और कहा कि ये मनगढ़ंत कहानी है। वे इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि अगर देवी दुर्गा का अस्तित्व था तो ब्रिटिश हुकूमत के समय उन्होंने क्यों नहीं आकर भारत को बचा लिया? अगर वो तीनों लोक की देवी थी तो क्या भारत में ही तीनों लोक है? उन्होंने दुर्गा पूजा जैसे आयोजन को फिजूल खर्ची बताया। RJD नेता ने यह भी कहा कि वाल्मीकि रामायण के अनुसार गौतम बुद्ध पहले आए और राम बाद में आए। उन्होंने देवी दुर्गा और भगवान शिव के संबंध पर भी आपत्ति दर्ज की है। फतेह बहादुर सिंह ने इन विवादित बोल को लेकर कल जिले के डेहरी में विभिन्न हिंदू संगठनों ने राजद विधायक का पुतला दहन किया है और इस दौरान काफी संख्या में हनुमान मंदिर से भाजपा, बजरंग दल और करनी सेना के कार्यकर्ता विधायक के खिलाफ एकजुट हुए हैं। हिंदू संगठनों ने डेहरी विधायक के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की है और थाने चौक पर उनका पुतला दहन किया। तो वहीं इस मामले पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने बताया कि राजद विधायक ने जिस तरह से हिंदुओं के देवी देवताओं पर अभद्र टिप्पणी की है वो बर्दाश्त से बिल्कुल बाहर है। वो सार्वजनिक तौर पर माफी मांगे, नहीं तो आंदोलन करने को मजबूर होंगे। इतना ही नहीं, डेहरी के राजद विधायक फतेह बहादुर सिंह ने ब्राह्मणों पर भी हमला बोला है। उन्होंने कहा कि ब्राह्मणों में न्यायिक चरित्र नहीं है। RJD विधायक ने कहा कि अंग्रेजों ने भी कानून बनाकर ब्राह्मणों को जज बनाने से इनकार किया था। उन्होंने कहा कि मनुवाद के अनुसार कुकर्मी ब्राह्मणों को भी दंडित किया जाना है।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।